Good Morning Students, This Is Computer Class आज हम Lesson No. 2 का Practical करेंगे हमारा जो Second Chapter है वो है Windows Movie Maker हम देखते हैं कि इसमें कैसे Movie Create की जाती है Windows Movie Maker में यह Windows Movie Maker का Software है, हम इसे Open करते हैं इसमें यह वाले Features हमें दिखाई देते हैं सबसे पहले हम क्या हाँ import picture पे click करेंगे हम video भी import कर सकते हैं audio भी import कर सकते हैं music भी import picture करते हैं जहां भी आपने photos रखी हुई है उनको search करेंगे यह सारी अगर हमने select करने है control A control A प्रेस किया सारी ही select होगी import पे click किया तो यह यहाँ पे आगी import होगी सारी photos अब एक एक करके यहाँ पे इसको timeline पे set करेंगे इसके बाद हम कोई music भी गहरा लगाते हैं इसके पेखांँ आगे हम आ इसको आप एक अप आप इंप आप आप मैं इंपोर्ट किया यह music फाईल आगी स्को ड्रै करके नीचे लेके जाएंगे हम नीचे यहां पर फोटोस हैं, फोटोस के नीचे यहां पर लग जाएगा यह, यह हमारा म्यूजिक शो हो रहा है, म्यूजिक कहां तक है, इसको हम, जैसे फोटो यहां तक आ रही है, हमारी फोटोस, म्यूजिक हमारा जा रहा है, थोड़ा आगे जा रहा है, इसको हम ट्रिम कर सकते हैं यह photos के equal आ गया music उसके बाद हमने effect देखने है यहाँ पर हम video effect दे सकते हैं, यह सारे videos effect है transaction effect है हर एक slide कैसे open होगी इसको drag किया है हम first and second photo के बीच में हमने यहाँ पर छोड़ देते हैं फिर second यह third में लग गया यह fourth में लगा देते हैं यह fifth and यह sixth photos का size हम increase भी कर सकते हैं यह उपर timeline आ रही है उसके recording जितना time हम photos को रखना चाहते हैं desktop पे उतना उसका size increase कर सकते हैं एक बार इसको अब play करके देखते हैं यहां से ही side यह आपकी वीडियो है अब इसमें हम title देंगे title and credit title beginning पे होता है credit होता है जो end पे आता है thanks हो गयरा हम करते हैं यहां पे हम title देते हैं कोई भी यह हमने title दिया title का animation भी यहां पे आपको दिखाई दे रहा होगा यहां पे हम animation भी इसका change कर सकते हैं यह यहां पे हमें दिखाएगा यह हमने done कर दिया उसके बार हम देखते हैं credit यहां पे हम credit लिखेंगे इसका भी animation हम change कर सकते हैं color भी change कर सकते हैं अब इसको प्ले करके देखते हैं स्टार्टिंग से अब इसको हमने कंपिटर में सेव करना यह लास्ट वाली ऑप्शन है हमारी सेव टू माई कंपिटर मूवी का नेम दे सकते हैं यहां पर कोई भी और ब्राउज का यहां पर कहां पर आप सेव करना चाहते हों डेस्क टॉप क्लिक कर लोगे तो डेस्क टॉप पर आ जाएगे नेक्स्ट करेंगे यह हमारी वीडियो जो है यह डेस्क टॉप पर आ जाएगी यह हमारी वीडियो है यह हमारी वीडियो है यह वीडियो को हम यूट्यूब पे भी अप्लोड कर सकते हैं और मुवाइल में भी प्ले करके देख सकते हैं थैंक्यू